दोस्तों नमस्कार स्वागत आपका एक और वीडियो में तो आज हम बात करने वाले हैं इस गाड़ी के अंधर डेट्शन डेडी को गाड़ी है इसके दो तीन गाड़ी है मैं लगातार महीने के मतलब महीने में दो तीन गाड़ी में मैं सेम प्रोब्लम देख चुका हूँ ओ मैं का रिले का फ्यूज होके है कि नहीं होके है मैक्सीमम टाइम होता क्या है अपनी गाड़ी का जो फैंस राउड है यह फैं जो है चलता चलता बंद हो जाए यह काम ना करे तो इसकी वज़ए से 100% गाड़ी ओवरीट होती है ठीक है बट अगर यह फैन भी चल रहा है छा जाएगा ठीक है जो पाइप जा रहा इसे यह दिक्रहूर है इनल對不起 में मिल जाता है मंदलब फोलान्ट है ठीक है और यहीं से हैं उपर सीधा इदर यह वाटर फंप जो है यह स्को खीच के वापसस से इंजन के अंदर डाल देता है प्रोसेस तो यह है सर्कुलेशन का बट आपकी गाड़ी में हो रही है ओवर हीटिंग की प्रावलम एंड कूलेंट भी नीचे नहीं गिर रहा है ठीक है आप देखते हो कि गाड़ी ओवर हीट हो रही है तो मैक्सिमूम टाइम क्या होता है कूलेंट लीकेजिंग की वज़े से गाड़ी में दिक्कत आ जाती है ओवर हीटिंग की तो अभी आप क्या करते हो आप तो नोर्मल चीजे हैं मतलब जो नोन टेक्निकल बंदे हैं जो ओनर सेंगों क्या देखते हैं की नीचे कुछ गिर तो नहीं रहा है या कूलेंट तो कम नहीं हो गया या इस कूलेंट बोतल में चैक कर लेंगे इसके अंदर तो कम नहीं हो गया यहां तक है न तो मैं आज आपको वो मेन पॉइंट वो चीज बताऊंगा किस वज़े से उन तीन गाड़ियों में एंड क्या लीकेज हो रहा था जिसकी वज़े से गाड़ी के अंदर कूलेंट कम हो जा रहा था एंड गाड़ी ओवरीट हो जा रही थी और उसके बाद भी एक चीज आती है आपने देखा होगा गाड़ी जब ओवरीट होती है ओवरीट होने के बाद आप गाड़ी बंद कर दो ठीक है बंद करने के बाद भी ये फैन कंटिनुएसली चलता रहता है इसका लिंक भी मैं दूँगा आपको कैसे ये फैन का करना है solution कि ये गाड़ी बंद होने के बाद ना चले ठीक है फैन गाड़ी बंद होने के बाद भी चल रहा है तो उस condition में गाड़ी ओवरीट है क्योंकि इंजन का temperature जब तक डाउन नहीं आएगा तब तक ये बंद होने के बाद भी चलता रहेगा और ये चलता रहता है अपना काम करत है बेचरा तो अब मैं आपको मेंन चीज दिखाऊंगा कि कहां पर मैक्सिमम टाइम लीकेज मिली है तेनों गाड़ियों में जो पकड में नहीं आती है एंड लोग बार-बार क्या करते हैं कभी रेडियेटर चेंज कर देते हैं सक के बिना पर कभी फैंस राउड बदल दे हैं की चलता चलता एक बंद हो जाता होगा उस टाइम पे गाड़ी ओवरहीत होती होगी कुलेंट की ब्लीडिंग करते हैं बार-बार यहां से इसकी ब्लीडिंग करते हैं बार बार कि अब जाता है दोबारा से कि कूलेंट कम हो गया ठीक है तो अभी मैं उस चीज को आपको बताने वाला हूं कि कहां पर प्रोग्लम आती है बार-बार इन गाड़ियों में जो आई है मेरे सामने आपकी गाड़ी में ऐसा नहों आप भी चेक कर लेना तो दोस्तों आपको पता ही है ग अे यहार बाटर पंप मोगा है एंडden यह जो पाईप है यह सब होगे हीटर कोड़ और इसके अंदर पुल आपका ठीक है एंड लस्ट में एक चीज़ और होथी है जो हमने दिखाई नहीं देती आ लस्ट में होते है यह वाली चीज़ पूल एं-ट एल्भो ठीक है यह ज जिसकी वज़े से गाड़ी में ओवर हीटिंग का कंसर्ण बार-बार आता रहता है ठीक है अभी मैं हल्का साइस को नीचे लेता हूँ अभी आप देखना है यहाँ पर जहाँ यह नीचे आपको बोल्ट दिखाई दे रहा होगा ना इसमें पर जो नीचे की तरफ आपको यहाँ पर यह बोल्ट दिखाई दे रहा है नीचे की साइड से इसका रिंग कट जाता है ठीक है यहाँ से क्योंकि हैड जो है बहुत गरम पे रहता है और वो गरम हो के क्या होता है पानी अरामनम्चे सीपेज टाईप होके गेरता रहता है मतलब बहुत पन के उड़ता भी रहता है and गिरता भी रहता है तो एर फिल्टर के नीचे होने की वज़े से हमें दिखाई नहीं देता है तो ठोड़ा ठोड़ा पर कऊलेंट कम हो जाता है एक दो दिन में दो चार दिन तो यह तक एर फिल्टर आ जाता है एंड वह बिल्कुल इसके नीचे लग जाता है एर फिल्टर का डख नहीं लग जाता है वीडियो मैंने बहुत सारी डाली है डैट्सन देड़ी वो कि आप देख ले ना तो यह जो है ना अपना यह थर्मोस्टेडवाल और यह कूलेंट ए इस पे हमारा ध्यान जाता ही नहीं है एक्चुल में यहां से लीक होता रहता है बार-बार कभी रेडियेटर चेंज हो गया कभी कूलेंट हो गया एंड कभी बार-बार हम क्या करते हैं ब्लीडिंग करते रहते हैं ना कूलेंट पूरा किया 10-12 किलोमेटर गाड़ी चलाई ओके फिर कोई प्रोब्लम ने बट 50-60 किलोमेटर 100 किलोमेटर चलने के बाद यहां से नीचे से अराम-अराम जे कूलेंट लीक होता रहता है एंड उस कंडिशन में एक दिन कूलेंट कम हो जाता है 6-7 दिन बाद और फिर से ओवरीटिंग की प्रोब्लम स्टार्ट हो जाती ठीक है दॉस्त अगर ऐसा है गाड़ी आपकी ओवरीट हो रहे है तो रिस्क बिलकुल नहीं लेना है क्योंकि टैपित कवर भी प्लास्टिक का अपनी ऑली 135 मैनि duplicate हर गाड़ी में प्लास्टिक का रहता है तो अब यह प्लास्टिक है तो अगर गाड़ी ज्यादा ऑइय तो उस प्रेंडिशन में और बहुत जादा खर्चा बढ़ जाता है और और भी जादा ओवरेट होगे बहुत जादा ऊड़िट है दोड़ना पड़ जाता है जो की नेक्सेसरी हमारा खर्चा जो कि कुलेंट एल्बो की वज़ाइसे चार या 5 जार का हो सकता था इतने का हो सकता था तो वो उस प्राइस से कहीं गुणा ज्यादा हो जाएगा मतलब तो यह दिहान लखना है एंड इसको अगर सीपेज या लीकेज यहां से कुछ हलका फुलका दिखे तब इसको तुनंत चेंज करा है यहां उस गैस किट को रिप्लेस करा है तो दोस्तों यही था इस वीडियो में मेरे वीडियो उसको लाइक करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद जय हिंद जय भारत थैंक यू सो मज़ परेंज